Hello guys, welcome back to our channel. तो गाइस आज हम सीखने वाले हैं हम अपने Computer या Laptop पे अपनी personal diary कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे आ जाना है। उसके बाद माउस का राइट क्लिक करना है और न्यू पे जाना है। न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। अब आपको इस टेक्स्ट फाइल को एक नाम दे देना है। मैं इसे diary नाम दे देता हूँ। अब आपको इंटर प्रेस करना है। अब आपको इस diary टेक्स्ट फाइल को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे .log type करना है। तो गाइस एक बात ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे .log आपको कैपिटल में टाइप करना है। अगर आप स्मॉल में टाइप करते हैं तो ये diary आपकी क्रिएट नहीं होगी। अब आपको इस फाइल को सेव कर देना है। फाइल पे क्लिक करेंगे और सेव पे क्लिक करेंगे। अब इसे क्लोज़ कर दीजिए। अब इस diary को दोबारा से ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं इसने हमारे Computer का करंट डेट एंड टाइम ले लिया है। तो गाइज अब आपको यहाँ पे अपना कंटेंट टाइप करना है। जैसे मैं यहाँ पे कुछ टाइप कर देता हूँ। तो गाइज एज ए कंटेंट मैंने यहाँ पे एक सेंटेंस लिख दिया है। आप अपना कितना भी मैटर यहाँ पे लिख सकते हैं। अब आपको इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं आप नेक्स्ट लाइन में आ गए हैं। अब आपको क्या करना है, अब आपको इस फाइल को सेव कर लेना है। आप फाइल पे जाएंगे और सेव पे क्लिक करेंगे। अब आपको इसको क्लोज़ कर देना है। अब गाइज मान लीजिए आपने नेक्स्ट डे इस फाइल को ओपन किया है, तो ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे दोबारा से इसने जो करंट डेट एंड टाइम है वो Computer का हमारा ले लिया है। तो अब आपको फिर से यहाँ पे आपको कोई भी कंटेंट टाइप करना है। मैं यहाँ पे कुछ दोबारा से टाइप कर देता हूँ। तो गाइज एज ए कंटेंट मैंने यहाँ पे एक और सेंटेंस लिख दिया है। आप जितना कंटेंट चाहिए लिख सकते हैं। आपको दोबारा से यहाँ पे एंटर प्रेस करना है। तो गाइज एक बार दोबारा से ध्यान दीजिएगा, आपको हर टाइम इस फाइल को सेव करते रहना है। अगर आप फाइल सेव नहीं करेंगे तो आपका कंटेंट सेव नहीं होगा। अब आपको दोबारा से इसको सेव करना है, फाइल एंड सेव। अब इसे क्लोज कर देना है।
अगर आप दोबारा से ओपन करते हैं तो गाइस देख सकते हैं दोबारा से इसने करंट डेट एंड टाइम ले लिया है। अब आप जितनी बार इसको ओपन करेंगे आप करंट डेट एंड टाइम ये Computer का ले लेगा। तो ऐसे करके आप अपनी diary लिख सकते हैं। आप कितना भी कंटेंट लिखेंगे ये एक्सेप्ट करता रहेगा, लेकिन गाइस सेव करना मत भूलिएगा। अब इसे क्लोज कर देते हैं हम इसे। तो गाइज आज आपने सीख लिया है हम अपनी diary कैसे क्रिएट कर सकते हैं। ऐसे ही सीखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइज एक बार फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।